गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। और वो घड़ी दोस्तों नज़दीक आ गई है जिसका इंतज़ार हम कुछ समय से कर रहे थे। जी बिल्कुल, Rajasthan Highcourt LDC का एग्ज़ाम कल तेरह मार्च को दोस्तों होने जा रहा है। युद्ध की तैयारी हम इतने महीनों से कर रहे थे और युद्ध जीतने का समय दोस्तों कल आ रहा है। कुछ समय बाकी है दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छी तैयारी आपकी होगी। क्या कुछ आपने नहीं किया इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, आपने जितने एफर्ट लगाए हैं वो ज़रूर दोस्तों आपकी सफलता में रामबाण सिद्ध होंगे। कुछ बातें हम करेंगे, पाँच मिनट की, आप पाँच मिनट का समय दें और कुछ अच्छी बातें करें जिससे कि आप मोटिवेट हों और आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाए। दोस्तों स्टूडेंट्स दो टाइप के होते हैं, आपको पता है, एक तो पढ़ने वाले और एक वैसे देखा जाए तो दो टाइप के नहीं तीन टाइप के कहूँगा मैं। एक तो पढ़ने वाले हो गए जो बहुत अच्छी तैयारी करते हैं, लगातार पढ़ते हैं, एग्जाम तक पढ़ते हैं। कुछ होते हैं कि बीच वाले, मीडियम वाले, और कुछ बिल्कुल भी नहीं पढ़ते हैं, बस वो दिखावे के रूप में तैयारी करते हैं और ये घूमने या फिरने के लिए एग्जाम देने जाते हैं। अभी आप, मुझे ये लगता है कि आप सबसे एक नंबर की कैटेगरी में सब के सब कुछ परसेंट सेकंड में हो सकते हैं, लेकिन अपने आप को नंबर वन मानना है। आपका लक्ष्य दोस्तों क्या था कि मुझे हाईकोर्ट एलडीसी को क्रैक करना है, उस लक्ष्य को दोस्तों याद रखना है। महाभारत में श्री अर्जुन ने महाभारत में श्री अर्जुन ने मछली की आंख को दोस्तों भेदा था, तो उसने ये नहीं देखा कि इसे कैसे भेदना है, क्या करना है, लेकिन उसकी निगाह मछली के ऊपर नहीं थी। अगर मछली पे निगाह होती तो शायद वो आंख को नहीं भेद पाता। उसकी निगाह, उसका लक्ष्य था मछली की आंख। तो आपका लक्ष्य जो रहेगा वो हाईकोर्ट एलडीसी का एग्जाम है, उसी के बारे में सोचना है, उसी के लिए सब कुछ करना है। वहां बैठकर या उससे पहले ये नहीं सोचना है कि मैं नहीं सोचना है कि अगर ये नहीं हुआ तो मैं कहीं दूसरा एग्जाम। आप ये सोचना कि मेरे पास दूसरा ऑप्शन नहीं है, मेरे पास दूसरा ऑप्शन नहीं है इसके अलावा, तब आप अच्छा कर पाओगे। अगर आप अल्टरनेट सोचोगे इसका कि नहीं अगर इसमें अच्छा हो गया तो अच्छी बात है, नहीं तो मैं कोई और एग्जाम दे लूंगा, क्योंकि इससे क्या होती है कि कहीं ना कहीं आपके एक कोने के अंदर आपको हेल्प दिखाई देती है अपनी तरफ से कि नहीं दूसरा मौका भी ले सकता हूं। आप ये माने कि मेरा एक अंतिम मौका है, आपको अर्जुन बनकर इस महाभारत को दोस्तों विजय करना है। अपनी निगाहों को लक्ष्य से बिल्कुल भी दोस्तों अलग नहीं करनी निगाहों को, और लक्ष्य को दोस्तों भेदना है। कैसे भेदोगे? लगातार आप महीनों से तैयारी कर रहे हो, लगातार कर रहे हो और लक्ष्य भेदने की तैयारी आपने दोस्तों की है। अब इस तैयारी को दोस्तों किसी भी तरीके से कोई आपको उकसाने का काम करे, किसी प्रकार की बीच में मुसीबत है, उनसे घबराना नहीं है। सिर्फ रात का समय बचा है, घंटे हैं। अब आनन फानन में कुछ ऐसी गलतियां मत करना कि ये करना है वो करना है, बिल्कुल आराम से स्थिर हो जाइए।
विश्वास अपने आप रखना है। श्री अर्जुन ने महाभारत के अंदर कैसे फतेह की आपको पता है। उससे ताकतवर तो बहुत लोग थे, लेकिन उसे अपनी कला पर भरोसा था दोस्तों, उसे विश्वास था अपनी क्षमता पर, अपने ऊपर कि मैं ये कर सकता हूं। तो आपने तैयारी की है, आपको विश्वास रखना है अपने ऊपर कि मैं इस एग्जाम को करेक्ट कर सकता हूं। अगर आपका कॉन्फिडेंस लेवल दोस्तों किसी प्रकार से नीचे आता है तो दोस्तों कहीं ना कहीं मुसीबत खड़ा कर देगा आपके लिए। जो चीज़ आती है वो भी दोस्तों गलत हो सकती है। तो अपने कॉन्फिडेंस लेवल को दोस्तों बिल्कुल भी गिरने नहीं देना है, चाहे गिराने वाले कितने भी क्यों ना हो या कोई और परिस्थिति हो, तो कुछ समय के लिए इसको स्थिर रखना है और इसी के साथ दोस्तों आपको एग्जाम के अंदर बहुत अच्छा काम करना है। करना नहीं है किसी भी तरीके से कि कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। कर पाओगे आप। आपने जो किया है वो बहुत अच्छा काम किया है। आपकी जितनी तैयारी है, ये मानो कि मुझसे ज़्यादा तैयारी और किसी की नहीं है, मैं बहुत अच्छा कर पाऊंगा। वो कहते हैं कि सकारात्मक सोच बनाए रखते हैं, मोटिवेट अपने आप को अंदर से रखोगे, सकारात्मक ऊर्जा बनाए रखोगे तो परिणाम भी दोस्तों सकारात्मक ही आते हैं। आपने देखा होगा कि जितनी ज़्यादा नेगेटिव बात हम करेंगे ना तो परिणाम दोस्तों नेगेटिव ही मिलते हैं। तो आपको सकारात्मक सोच बनाए रखनी है जब तक आपका पेपर नहीं होता है, आपको परिणाम भी दोस्तों सकारात्मक मिलेंगे। छोटी सी बात कि लहरों के डर से नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आपको एक छोटी सी कोशिश करनी है, एलडीसी का पेपर बहुत अच्छे से अटेम्प्ट करना है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न सही करने की कोशिश करना, और कोशिश करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न दोस्तों आप सही कर पाओगे। और मुझे उम्मीद है कि आप बहुत अच्छा करोगे, बहुत अच्छा इस एग्ज़ाम में आप करने वाले हो, आपका सिलेक्शन इस एग्ज़ाम में होगा। जब मुझे विश्वास है तो आपको भी अपने ऊपर दोस्तों विश्वास होना चाहिए। हमारे YouTube चैनल की तरफ से, स्पेशली मेरी तरफ से और हमारी पूरी फैमिली की तरफ से आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं कि आपका पेपर बहुत अच्छा जाए और जो लगातार संघर्ष आप कर रहे हो उस संघर्ष का दोस्तों अंत हो और इसमें आपका सिलेक्शन हो। जब सिलेक्शन हो जाएगा तो संघर्ष कहीं ना कहीं आपका रुक जाएगा कि जो सरकारी नौकरी, नौकरी का जो सपना आपने देखा था वो पूरा दोस्तों आपका होगा। ये मेरी दुआ है और दुआएं कभी दोस्तों खाली नहीं जाती हैं। आराम से सोना है रात को, पूरी छः से सात घंटे नींद दोस्तों लेनी है। सुबह जब जाओ तो सुबह से आप रात को ही एडमिट कार्ड, पेन, जो भी चीज़ आपको साथ लेके जानी है वो रात को ही आप रख दें।
टेबल पर रख दें, क्योंकि सुबह जब जल्दबाजी करोगे तो हड़बड़ाहट के अंदर दोस्तों कोई चीज़ छूट जाएगी तो कहीं ना कहीं फिर मामला खराब हो सकता है। तो रात को ही प्रिपेयर करके रख दे कि सुबह मुझे कौन सी ड्रेस पहन के जानी है, सुबह कौन सी ड्रेस पहन के जानी है, क्या मुझे साथ लेके जाना है, ये पूरी बातें दोस्तों आपको ध्यान में रखनी है। ऐसे नहीं कि जब टाइम हो गया सुबह भाग रहे हो, फिर आप एडमिट कार्ड कहाँ पर है, कपड़े कौन से पहनने हैं, कुछ भी आइडिया दिमाग में ना हो तो फिर गलतियां हों। हम चाहते हैं कि आप गलतियां न करो। तो रात को ही प्रिपेयर करके अच्छा स्वादिष्ट खाना खाकर सोएं, भरपूर नींद लें, आराम से उठें, उठकर आराम से तैयार हों, अपने घर में मंदिर के आगे अपने माता पिता के चरण स्पर्श करें और ये दुआएं लें और ये आशीर्वाद लें कि मैं जा रहा हूं और फतेह करके लौटूंगा इस बार। और इसी उम्मीद के साथ दोस्तों हम मिलते हैं पेपर होने के बाद। जय हिंद, जय Bharat and once again best of luck everyone. जय हिंद, जय भारत।